हेलो दोस्तों, Ncr Readers club में आपका स्वागत है। मैं हूँ जितेंद्र सोलंकी और आज हम चर्चा करने वाले हैं डेविड जे श्वार्ट्ज की लिखी किताब बड़ी सोच का बड़ा जादू book summary के बारे में। दोस्तों, आपने महसूस किया होगा कि बहुत बार हम किसी भी लक्ष्य को हासिल करने के लिए निरंतर प्रयास करते हैं, लेकिन फिर भी हमें सक्सेस नहीं मिलती है, जिसकी वजह से हमें निराशा चारों तरफ से घेर लेती है और हम हताश होकर अपने कार्य को बीच में ही करना छोड़ देते हैं। दोस्तों, महात्मा बुद्ध ने कहा था, जैसा आप सोचते हैं वैसा आप बन जाते हैं। यही सीख देती है डेविड जे श्वार्ट्ज की किताब बड़ी सोच का बड़ा जादू। हमारी बड़ी सोच ही बड़े आविष्कार कराती है, बेहतर सोच ही एक बेहतर इंसान और कामयाब इंसान बनाती है। सकारात्मक सोच सपनों को सच करने में मददगार साबित होती है। तो महसूस कीजिए बड़ी सोच के बड़े जादू को। दोस्तों, एक रिसर्च के अनुसार 90% से ज़्यादा लोग किसी भी कार्य को बीच में ही करना छोड़ देते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि हम किसी भी कार्य को पूरा क्यों नहीं कर पाते हैं? ऐसा इसलिए होता है कि हम कभी भी बड़ी सोच नहीं रखते हैं, यानी बड़ा सोचते ही नहीं हैं। हम हमेशा छोटा सोचते हैं और उसको पूरा करने की कोशिश करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जैसा आप अपने लिए सोचते हैं आप वैसे ही बन जाते हैं। आपकी सफलता पूरी तरह से आपकी सोच पर निर्भर करती है और इस बात का डेविड जे की लिखी किताब बड़ी सोच का बड़ा जादू पूरी तरह से स्पष्ट करती है। यदि आप भी अपनी सोच की वजह से जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं तो आपको बड़ी सोच का बड़ा जादू पुस्तक एक बार अवश्य पढ़नी या सुननी चाहिए। आज इस ऑडियो में आप बड़ी सोच का बड़ा जादू book summary के बारे में जानने वाले हैं, जिसको पढ़कर लाखों लोगों ने अपने जीवन को एक नई दिशा दी है। बड़ी सोच का बड़ा जादू पुस्तक द magic of thinking big का अनुवाद है। इसका हिंदी अनुवाद डॉक्टर सुधीर दीक्षित ने किया है। अब तक डेविड की ये किताब 40 लाख से ज्यादा लोगों के बीच पहुँच चुकी है और लाखों लोग इस पुस्तक से प्रेरित होकर लाभ उठा रहे हैं। इस पुस्तक में 13 अध्याय हैं। हर अध्याय में मनुष्य को सफलता प्राप्त करने के महत्वपूर्ण आयाम बताए गए हैं। साथ ही मनुष्य को एक सफल जीवन पाने के लिए किन-किन विचारों पर विजय हासिल करनी है, इस पर भी मुख्य रूप से ध्यान आकर्षित किया गया है। डेविड जे श्वार्ट्ज कहते हैं, आपकी सफलता का स्तर आपके दृढ़ विश्वास से निर्धारित होता है। यदि आपके लक्ष्य छोटे होंगे तो आपकी सफलता भी छोटी ही होगी।
जीवन में वही इंसान कामयाब होता है जिसको खुद पर विश्वास होता है। विश्वास वह शक्ति होती है जिसके बलबूते कोई भी व्यक्ति कुछ भी कर सकता है और अपने अंदर विश्वास को उजागर करने के लिए आपकी सोच का बड़ा होना बेहद जरूरी होता है। इस दुनिया में कामयाब वही होता है जो अपने विचारों के दम पर दुनिया को बदलता है या दुनिया को बदलने की ताकत रखता है। तो आगे हम आपको इस किताब के कुछ पॉइंट्स बताने वाले हैं जिनको पढ़कर आप सक्सेस को हासिल कर सकते हैं। खुद पर विश्वास रखें। इस किताब के लेखक बताते हैं, जीवन में कामयाबी को हासिल करने के लिए खुद पर विश्वास करना सीखें। खुद पर विश्वास करना एक बहुत बड़ी ताकत होती है जिसकी मदद से आप अमीर बन सकते हैं और साथ ही साथ इज्जत भी कमा सकते हैं। लेकिन आप खुद पर विश्वास नहीं करते हैं और किसी भी कार्य की शुरुआत कर देते हैं तो आपका सफल होना असंभव होता है। तो खुद पर विश्वास करने के मुख्य रूप से तीन तरीके होते हैं। जब भी आप किसी भी कार्य की शुरुआत करते हैं तो आपको यह सोचना चाहिए कि मैं इस कार्य को पूरा कर सकता हूं। किसी भी लक्ष्य को पूरा करते समय आपको अपने दिमाग में बार-बार यह बात याद रख करते रहना है कि मैं इस कार्य को करने के काबिल हूं और मैं हर हाल में इस कार्य को पूरा करके रहूंगा। खुद के ऊपर आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए बड़े लक्ष्य बनाएं और उन बड़े लक्ष्य को हासिल करने के लिए हर दिन प्रयास करें। यदि आप एक विद्यार्थी हैं तो आपका लक्ष्य होना चाहिए कि मुझे एग्जाम में टॉप करना है और उस बड़े लक्ष्य को पूरा करने के लिए आपको हर दिन पढ़ाई करनी पड़ेगी। बहानेबाजी बनाना बंद करें। दोस्तों, इस दुनिया में ज़्यादातर लोग कुछ भी बड़ा इसलिए नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनके पास न तो बड़े लक्ष्य होते हैं और यदि कोई व्यक्ति बड़े लक्ष्य बना लेता है तो उस लक्ष्य को कभी भी पूरा नहीं कर पाता है और उसके पीछे बहाने बनाने की आदत होती है। या लेखक की भाषा में हम बहाना साइटिस की बीमारी से ग्रसित हैं। अक्सर हम किसी भी कार्य की शुरुआत करते हैं तो उसमें कुछ इस प्रकार के बहाने बनाते हैं जैसे कि भगवान ने मेरे को इतना दिमाग नहीं दिया है कि मैं इस कार्य को पूरा कर सकूं, या फिर मेरा मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य सही नहीं है, या मेरे पास समय नहीं है, या मेरी किस्मत खराब है, या मेरा समय अच्छा नहीं चल रहा है। अक्सर हम इस तरह के बहाने बनाने लग जाते हैं और किसी भी कार्य को करने से पहले ही उस कार्य को बहाने बनाकर छोड़ देते हैं। दोस्तों, यदि आप कोई भी बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास बहुत ही अच्छा दिमाग नहीं होना चाहिए। दिमाग की इतनी स्टार्टिंग में जरूरत नहीं है, बल्कि आप बिल्कुल बेसिक से भी बिजनेस अपना शुरुआत कर सकते हैं। यदि हम बात करें तो धीरूभाई अंबानी, जिनके पास किसी प्रकार की कोई भी शिक्षा नहीं थी, लेकिन उन्होंने अपने काम के प्रति कभी भी बहाना नहीं बनाया और जीवन में बड़ी सफलता को हासिल किया। ठीक उसी तरह से यदि आज आप अपने बहाने बनाने की आदत को छोड़ देते हैं तो आपका सफल होना निश्चित हो जाता है। अपने अंदर विश्वास जगाएँ और डर को भगाएँ। जब हम डरे होते हैं तो हमारे दोस्त हमें समझाते हैं, यह तुम्हारे मन का वहम है, चिंता मत करो, डरने की कोई बात नहीं है। लेकिन दोस्तों, मेरा मानना है, हाँ, डर वास्तविक होता है और इसे जीतने से पहले हमें यह मानना ही पड़ेगा कि इसका अस्तित्व होता है। आजकल इंसान के ज्यादातर डर मनोवैज्ञानिक होते हैं। चिंता, तनाव, उलझन, संत्रास, यह सभी हमारी नकारात्मक अनुशासनहीन कल्पना के कारण पैदा होते हैं। परंतु सिर्फ यह जानने से कि डर कैसे पैदा होता है, उस डर का इलाज नहीं हो जाता है। जब डॉक्टर यह पता लगा लेता है कि आपके शरीर में कहीं पर कोई इन्फेक्शन है तो उसका काम वहीं पूरा नहीं होता है। इसके बाद वह इन्फेक्शन का इलाज भी करता है। वास्तव में डर एक शक्तिशाली भावना है। किसी न किसी रूप में डर लोगों को वह हासिल करने से रोकता है जो वे जीवन में हासिल करना चाहते हैं। अपने डर का कारण खोज लें, फिर उचित कदम उठाएँ। डर और उनके उपचार के कुछ उदाहरण से समझते हैं। जैसे जैसे आपका डर है, आप अपने रंग रूप की वजह से झिझकते हैं, इसका भी इलाज है। इसका इलाज है अपना हुलिया संभालिए, नाई की दुकान या ब्यूटी पार्लर पर जाइए, अपने जूते चमकाइए, साफ और फ्रेश किए हुए कपड़े पहने, बेहतर ढंग से तैयार हों। सुंदर दिखने के लिए आपको रोज नए कपड़ों की जरूरत नहीं होती है। जैसे साथियों, आपका डर होता है किसी ग्राहक को खोने का, इसका इलाज भी है। बेहतर सेवा देने की दुगनी कोशिश करें, ऐसी हर चीज को सुधार लें जिससे आपके ग्राहकों का आप पर विश्वास कम न हो और आपका, आपके ऊपर विश्वास बना रहे, तो आपका ये डर भी निकल जाएगा। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं परीक्षा में फेल हो जाने का डर है। साथियों, चिंता न करें। चिंता में समय लगाने के बजाय उस समय को पढ़ने में लगाएँ और ज्यादा मेहनत करें, परीक्षा में फेल होने का डर भी खत्म हो जाएगा। जैसे लोग बोलते हैं लोगों का डर है, लोग क्या बोलेंगे। दोस्तों, चीजों को सही नजरिए से देखें, याद रखें सामने वाला व्यक्ति भी आपकी ही तरह एक इंसान है। विश्वास, विश्वासपूर्ण चिंतन के लिए विश्वासपूर्ण काम करें। आत्मविश्वासपूर्ण चिंतन करने के लिए आत्मविश्वास की क्रियाएं करें। जिस तरह की भावनाएं आप स्वयं में जगाना चाहते हैं उस तरह के काम करें।
आगे आत्मविश्वास बढ़ाने वाले पाँच अभ्यास दिए जा रहे हैं, इन्हें सावधानी से सुनें, फिर इनका अभ्यास करने की पूरी कोशिश करें और आप अपना आत्मविश्वास काफी बढ़ा चढ़ा पाएँगे। नंबर एक, आगे की बेंच पर बैठें। कभी आपने मीटिंग या चर्च या क्लासरूम या किसी और तरह की सभा में इस बात पर गौर किया है कि पीछे की सीटें सबसे पहले भर जाती हैं? ज्यादातर लोग पीछे की लाइन में इसलिए बैठते हैं ताकि वे लोगों की नजर में ना आए, और वे लोगों की नजरों में आने से इसलिए बचते हैं कि उनको अपने ऊपर विश्वास ही नहीं होता। तो आप आगे की बेंच पर बैठने की आदत डालें। नंबर दो, नजरें मिलाकर बात करने का अभ्यास करें। कोई व्यक्ति किस तरह अपनी आँखों का प्रयोग करता है, इससे भी हमें उसके बारे में काफी जानकारी मिल जा, मिल सकती है। अगर कोई आपकी आँखों में सीधे नहीं देखता है तो आपके मन में यह सवाल तत्काल आ जाता है, यह व्यक्ति क्या छुपाने की कोशिश कर रहा है, यह व्यक्ति किस बात से डरा हुआ है, क्या यह मुझे धोखा तो नहीं देना चाहता, इस व्यक्ति के इरादे क्या हैं। अपनी आँखों से काम लें, दूसरे व्यक्ति की आँखों में आँखें डालकर बात करें। इससे न सिर्फ आप में आत्मविश्वास आ जाएगा, बल्कि इससे सामने वाला भी आप पर विश्वास करने लगेगा। नंबर तीन, पच्चीस प्रतिशत तेज चलें। जब मैं छोटा था तो काउंटी सीट पर जाना ही अपने आप में एक रोचक अनुभव होता था। आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए 25 प्रतिशत तेज चलने की तकनीक का प्रयोग करके देखें। अपने कंधों को सीधा कर लें, अपने सिर को ऊपर उठा लें और थोड़े तेज कदमों से आगे की तरफ चल बढ़े चलें। आप पाएँगे कि आपका आत्मविश्वास भी बढ़ गया है। कोशिश करें और परिणाम देखें। नंबर चार, बोलने की आदत डालें। लेखक कहते हैं कि कई तरह के समूहों के साथ काम करते हुए मैंने यह पाया है कि बहुत से समझदार और योग्य लोग चर्चाओं में भाग नहीं लेते हैं। चर्चा के दौरान उनका मुंह ही नहीं खुल पाता है। ऐसा नहीं है कि उनके पास बाकी लोगों जितने अच्छे विचार नहीं होते हैं या वे बोल नहीं सकते। इसका कारण सिर्फ यह होता है कि उनमें आत्मविश्वास नहीं होता। सकारात्मक पहलू यह है कि आप जितना ज्यादा बोलते हैं, आपका आत्मविश्वास उतना ही ज्यादा बढ़ता है, जाता है और आपके अग-, लिए अगली बार बोलना उतना ही ज्यादा आसान हो जाता है। बोलने की आदत डालें। आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए यह आदत विटामिन की तरह काम करती है। नंबर पांच, बड़ी मुस्कुराहट दें। ज्यादातर लोगों का कहना है कि मुस्कुराहट से उन्हें सच्ची ताकत मिलती है। उन्हें बताया गया है कि मुस्कुराहट आत्मविश्वास की कमी को दूर करने के लिए एक बढ़िया दवा है, परंतु ज्यादातर लोग इस बात में इसलिए यकीन नहीं करते क्योंकि जब वे डरे होते हैं तो वे मुस्कुराने की कोशिश ही नहीं करते हैं। बड़ी मुस्कुराहट दें और आप महसूस करेंगे कि एक बार फिर खुशी के दिन लौट आए हैं, परंतु मुस्कुराहट बड़ी होनी चाहिए, आधी मुस्कुराहट से काम नहीं चलेगा। कैसे बड़ा सोचें? इस दुनिया में ज़्यादातर लोग इसलिए बड़ा नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनकी सोच बिल्कुल छोटी होती है और वे कभी भी बड़ा नहीं सोच पाते हैं। यदि आप एक विद्यार्थी हैं तो आप कभी भी एग्जाम में टॉप करने के बारे में नहीं सोचते हैं, बल्कि एग्जाम में पास होने के बारे में सोचते हैं। वहीं यदि आप किसी भी कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो आप कभी भी अपने लेवल को बढ़ाने के बारे में नहीं सोचते हैं। तो ऐसी सोच के लिए या ऐसी सोच के साथ आप कभी भी जीवन में बड़ी सफलता को हासिल नहीं कर सकते हैं। बड़ी सफलता को हासिल करने के लिए आपको अपने अंदर बड़ी सोच का विकास करना होगा और आप जो भी कार्य कर रहे हैं तो आपको सोचना चाहिए कि कैसे मैं कुछ बड़ा कर सकता हूँ। बड़ी सोच का बड़ा जादू पुस्तक आपको यह सिखाती है कि आप कैसे अपने कार्य के प्रति बड़ी सोच रख सकते हैं और उस बड़ी सोच के साथ बड़े लक्ष्य बना सकते हैं और कैसे उन लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। जैसी आपकी सोच होती है वैसे ही आप बनते चले जाते हैं। इस पुस्तक के लेखक बताते हैं कि जैसी आपकी सोच होती है वैसे ही हम धीरे-धीरे बनते चले जाते हैं। यदि कोई व्यक्ति सोचता है कि मैं हमेशा गरीब ही रहूँगा तो वह कभी भी अमीर नहीं बन सकता, क्योंकि उसने अमीर बनने के की सोच को ही खत्म कर दिया। और जब आप लगातार अपने आप को एक ही बात बोलते रहते हैं तो वह बात आपके दिमाग में पक्की होती चली जाती है। इसलिए आपको अपने आप को अच्छा बोलना चाहिए। आपको अपने आप को बोलना चाहिए कि आज भले ही मैं गरीब हूँ, लेकिन भविष्य में मैं अमीर बन सकता हूँ। यदि आप ऐसा बोलते हैं तो उसके बाद आप अमीर बनने के तरीके खोजने लग जाते हैं और एक समय पर आपको खुद पर इतना विश्वास होने लग जाता है कि आप अपने आप को बोलते हैं कि मैं अमीर बन सकता हूं। यही सकारात्मक शक्ति की सोच होती है। दोस्तों, हमारा दिमाग एक बगीचे की तरह होता है जिसमें आप जिस तरह के पेड़ उगाते हैं आपको उसी तरह के फल मिलते हैं। यदि आप अपने दिमाग में मीठे पेड़ लगाते हैं तो आपको मीठे फल मिलते हैं और वह फल आपके विचार होते हैं। जैसा आप अपने दिमाग में विचार डालते हैं वैसा ही आपका भविष्य होता है। अपने आसपास के माहौल को देखें। अपने जीवन में सकारात्मक सोच का विकास करने के लिए आपके आसपास का माहौल बेहतर होना चाहिए और वह बेहद जरूरी भी है।
यदि आप सफल व्यक्ति बनना चाहते हैं तो आपको ऐसे माहौल में रहना होगा जहाँ पर सभी सफल व्यक्ति रहते हैं। यदि आप नकारात्मक विचार वाले लोगों के साथ अपने दैनिक जीवन को व्यतीत कर रहे हैं तो ना चाहते हुए भी आपकी सोच नकारात्मक बनती चली जाती है और आप कभी भी जीवन में कुछ बड़ा नहीं पहुँच पा, कर पाते। इसीलिए कहा जाता है कि संगत में ही रंगत होती है। यदि आप अपने आसपास में सफल लोगों के बीच में रहते हैं तो धीरे धीरे में आपकी सोच उन सफल लोगों जैसी ही बनती चली जाती है और आप सक्सेसफुल होने का कोई ना कोई रास्ता खोज ही लेते हैं। दूसरों के लिए अच्छा सोचें। दोस्तों, आपको हमेशा दूसरों के लिए अच्छा सोचना चाहिए और अच्छा बोलना भी चाहिए। ऐसा आपको इसलिए नहीं करना चाहिए कि इसमें सामने वाले का फ़ायदा है, बल्कि ऐसा आपको इसलिए करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने पर आपका फ़ायदा होता है, आपकी सोच में सुधार आता है, दूसरे लोग आपकी इज़्ज़त करना शुरू कर देते हैं, आपकी नज़रों में आपकी खुद की वैल्यू बढ़ती है। और जब आप ऐसा करते हैं तो सामने वाला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को आपके व्यक्तित्व के बारे में बताता है, जिसकी वजह से आपकी और भी इज़्ज़त बढ़ती है और ऐसा करने पर किसी प्रकार का पैसा भी खर्च नहीं होता है। आपको सिर्फ़ फ़ायदा ही फ़ायदा होता है। लक्ष्य बनाइए और उनको हासिल करें। बिना किसी लक्ष्य के जीवन को जीना व्यर्थ होता है। यह बिल्कुल ऐसा होता है कि आप एक ऐसी जगह पर पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं जिसके बारे में आपको बिल्कुल भी जानकारी नहीं है। लेकिन यदि आपके पास एक मंजिल होती है तो कहीं पर भी उस मंजिल को हासिल करने की उम्मीद भी होती है जब आप अपने लिए लक्ष्य निर्धारित करते हैं। तो आप उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए अलग अलग तरीकों का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से आप मानसिक रूप से तैयार होते चले जाते हैं। इसलिए आपको जीवन में हमेशा एक लक्ष्य निर्धारित करना चाहिए और उस लक्ष्य को पाने के लिए निरंतर प्रयास करना चाहिए। ऐसा करने पर आप धीरे धीरे जीवन में कामयाब होने लग जाते हैं। हमेशा सफल लीडर की तरह सोचें। दोस्तों, सोचें तो लीडर की तरह सोचें। एक बार फिर खुद को याद दिलाएँ कि जब आप सफलता की सीढ़ी चढ़ते हैं तो आपके ऊपर वाले आपको नहीं खींचते हैं, बल्कि आपके नीचे वाले आपको उठाते हैं। यानी कि वे लोग जो आपके साथी हैं या आपके नीचे काम कर रहे हैं, किसी भी बड़ी सफलता को हासिल करने के लिए आपको दूसरों के सहयोग की ज़रूरत होती है और उस सहयोग को हासिल करने के लिए यह ज़रूरी है कि आप में लीडर बनने की क्षमता हो। सफलता और लीडर बनने की योग्यता यानी कि लोगों से वह काम करवाना जो वे बिना आपकी लीडरशिप के न कर पाते हों।
साथ साथ चलते हों। पहले के अध्यायों में सफलता दिलाने वाले जो सिद्धांत समझाए गए हैं, वे आपकी लीडरशिप क्षमता विकसित करने में बहुमूल्य साबित होंगे। यहाँ पर हम चार खास लीडरशिप सिद्धांतों या नियमों को बताना चाहेंगे, जो आपको लीडर बनवा सकते हैं या बिज़नेस में, सामाजिक क्लबों में, घर में, हर जगह ये चार लीडरशिप सिद्धांत या नियम हैं जो हमेशा काम आते हैं। नंबर एक, जिन्हें आप प्रभावित करना चाहते हैं, उन लोगों के नज़रिए से चीज़ों को देखें। नंबर दो, सोचें इस समस्या से निपटने का मानवीय तरीका क्या है। नंबर तीन, प्रगति के बारे में सोचें, प्रगति के बारे में विश्वास करें और प्रगति के लिए कोशिश करें। नंबर चार, आप अपने आप से बात करने के लिए समय निकालें। अगर आप इस नियम का पालन करते हैं तो आप निश्चित रूप से सफल होंगे। रोजमर्रा के जीवन में इन नियमों का पालन करने से आपको वह रहस्यमयी शक्ति मिल जाती है जिसे लीडरशिप कहा जाता है। जीवन में हम जब भी किसी भी काम की शुरुआत करते हैं तो हम सिर्फ लिमिटेड चीजों को चीजों को देखकर अपने निर्णय लेते हैं और भविष्य में निर्णय पर हमको बहुत बार पछतावा भी होता है, क्योंकि हम कभी भी चीजों के सभी पहलुओं को नहीं देख पाते हैं, जिसकी वजह से हम कभी भी सफल नहीं हो पाते हैं। यदि आप एक विद्यार्थी हैं तो आपका लक्ष्य सिर्फ एग्जाम को पास करना होता है, आप कभी भी एग्जाम में टॉप करने के बारे में नहीं सोचते हैं। लेकिन यदि आप इस पुस्तक को पढ़ते हैं तो यह पुस्तक आपको एग्जाम में टॉप करना नहीं बल्कि जीवन में टॉप करना सिखाती है और बताती है कि आप कैसे बड़ा सोच सकते हैं और अमीर बन सकते हैं। इसलिए आपको इस पुस्तक को पढ़ना चाहिए और सुनना चाहिए। साथियों, अगर इस पुस्तक को आप पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और आप इसको पढ़ सकते हैं। साथियों, मुझे उम्मीद है कि आपको यह किताब अच्छी लगी होगी, ये समरी अच्छी लगी होगी। तो साथियों, समरी को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और फिर मिलते हैं एक नई समरी के साथ। Thank you very much.